दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Hindustan Zinc और Infosys लिमिटेड के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे Bonus, स्प्लिट और Dividend अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है आईआरसीटीसी, यानी कि Indian Railway Catering and Tourism Corporation. आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है लगभग हमें दो परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला, एट हंड्रेड एंड थर्टी वन रुपीस पे क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो आईआरसीटीसी ने जो है Dividend अनाउंस कर दिया है फोर रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे चार रुपए का Dividend दिया जाएगा और इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर यानी कि चौदह नवंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Amara Raja energy and mobility limited. आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है लगभग हमें साढ़े तीन परसेंट की गिरावट करता देखने को मिला, one thousand three hundred and twenty four rupees पे क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो Amara Raja energy and mobility ने जो है Dividend अनाउंस कर दिया है फाइव पॉइंट थ्री जीरो रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे पाँच रुपये तीस पैसे का Dividend दिया जाएगा। Dividend वैल्यू की बात करें तो बिलो एवरेज है, बट ठीक है, इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आ चुकी है जो कि फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर यानी कि चौदह नवंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है GlaxoSmithKline pharmaceuticals limited. Last trading session पे कंपनी का जो शेयर है हमें एक परसेंट से ज़्यादा करेक्ट होता देखने को मिला, two thousand five hundred and ninety four rupees पे क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन फार्मास्यूटिकल्स ने जो है Dividend अनाउंस कर दिया है ट्वेल्व रुपीस का। आपको आपके हर एक शेयर पे बारह रुपए का Dividend दिया जाएगा और इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है सेवेंथ ऑफ नवंबर यानी कि सात नवंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Senco gold limited. Last trading session पे कंपनी का जो शेयर है ढाई परसेंट से ज़्यादा करेक्ट होता देखने को मिला, one thousand one hundred and fifty eight rupees पे क्लोज हुआ। हाँ, एक बड़ी अपडेट और आप लोगों के साथ में शेयर कर लेता हूं। अगर आप लोग चाहें तो मेरा हंड्रेड परसेंट फ्री वाला टेलीग्राम चैनल ज़रूर से ज्वाइन कर सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को रेगुलर बेसिस पे कैश के ऊपर में स्टॉक्स पे बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करता हूँ, शॉर्ट टर्म के लिए स्कैल्पिंग सेटअप और वहीं मिड टर्म के लिए स्विंग ट्रेडिंग सेटअप प्रोवाइड करता हूँ। देखिए, आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, इसकी गारंटी मैं खुद लेने को तैयार हूं, तो एक बारी चेकआउट ज़रूर से करिएगा, डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। सेंको गोल्ड के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने जो है stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब काफ़ी सिंपल है। अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में दो शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। या सिंपली आप ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। अभी तक कंपनी ने इसको देने की ex date record date announce नहीं करी है, उसके लिए आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बाद में जैसी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आएगी मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है राजेश्वरी कैंस लिमिटेड। अभी लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे कंपनी का जो शेयर है पाँच परसेंट की गिरावट करता देखने को मिला, सिक्स हंड्रेड एंड थर्टी एट रुपीज़ पे क्लोज हुआ। राजेश्वरी कैंस के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने जो है Bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब काफ़ी सिंपल है। अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा, आपका एक शेयर दो शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। या सिंपली आप ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। अब इस Bonus को भी देने की ex date record date upcoming में है, आपको तो पता ही है, जस्ट आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है, बाद में जैसी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट आएगी मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Infosys लिमिटेड। Infosys का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे पॉइंट सिक्स परसेंट के एक छोटे से माइनर करेक्शन के साथ one thousand seven hundred and fifty three rupees पे क्लोज हुआ। Infosys की तरफ से काफी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट सामने आ रही है। बेसिकली यहाँ पे प्रभुदास लीलाधर करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है। I am pretty sure आप लोगों ने प्रभुदास लीलाधर का नाम सुना होगा। इस ब्रोकरेज फर्म ने जो है Infosys के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है वन थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज का दिया है। लगभग सेवनटीन फिफ्टी थ्री रुपीज़ से लेके एटीन हंड्रेड रुपीज़ तक की एक जो रैली है, या फिर आप कह सकते हैं जो अपसाइड मोमेंटम है, वो यहाँ पे प्रभुदास लीलाधर एक्सपेक्ट करके चल रहा है Infosys लिमिटेड के शेयर के ऊपर में। अब Infosys की as a company, as a अगर हम ब्रांड बात करें तो देखिए इंडिया की one of the largest companies में से एक है, सभी को पता है। इंडिया की IT sector को डोमिनेट करता आ रहा है काफ़ी लंबे टाइम से और कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं IT sector को रूल करता हुआ आ रहा है। Infosys फंडामेंटली फाइनेंशियली स्ट्रांग होने के साथ साथ लॉन्ग टर्म ग्रोथ पोटेंशियल भी अपने अंदर रखता है। ग्रोथ पोटेंशियल है कंपनी के अंदर लॉन्ग टर्म वाइज अगर आप देखें। अभी की अगर हम बात करें तो देखिए शॉर्ट टर्म में जितनी भी IT companies के शेयर्स हैं कहीं ना कहीं सभी आपको स्ट्रगल करते देखने को मिलेंगे एक्सेप्ट विप्रो। विप्रो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है, इसी वजह से वो थोड़ा आगे निकल जाता है। बट वहीं अगर हम Infosys पे वापस आएँ तो देखिए Infosys के लॉन्ग टर्म टारगेट्स तो आपके काफ़ी बड़े हो सकते हैं फॉर श्योर, लेकिन शॉर्ट टर्म की अगर हम बात करें, लगभग आज से अगर आप कुछ हफ्तों की बात करते हैं तो आपका यहाँ पे जो मेजर टारगेट बन रहा है वो एटीन हंड्रेड रुपीज़, अठारह सौ रुपये का बन रहा है। इससे ज़्यादा आप शॉर्ट टर्म में एक्सपेक्ट नहीं कर सकते Infosys बढ़ता देखने को मिले तो एटीन हंड्रेड रुपीज़ का आप टारगेट सेट करके चल सकते हैं। और अगर आप चाहें Infosys के शेयर को शॉर्ट टर्म के हिसाब से यानी कि आने वाले कुछ दिनों या कुछ हफ्तों के हिसाब से परचेस कर सकते हैं, और लॉन्ग टर्म अगर आप व्यू रखते हैं तो फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से जा सकते हैं, फिर आपका टारगेट ट्वेंटी टू हंड्रेड के आसपास में बन जाएगा। तो अभी फिलहाल शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म वालों के लिए काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी हो सकता है। शॉर्ट टर्म मतलब कुछ दिन कुछ हफ्ते, और वहीं लॉन्ग टर्म की अगर हम बात करें then it's more than a year. तो अगर आप लोग चाहें डेफिनेटली Infosys के शेयर पे आपकी नज़र बना के रख सकते हैं। एंड हाँ, कंपनी के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में भी ज़रूर से ऐड करिएगा। अब आ जाते हैं इसी के साथ में बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट अपडेट की। तो कंपनी का नाम है Hindustan Zinc limited. Hindustan Zinc का जो शेयर है लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे लगभग हमें तीन परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला, फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टी नाइन rupees पे क्लोज हुआ।
Hindustan Zinc की तरफ से भी एक काफ़ी बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट ही सामने आ रही है। बेसिकली अगेन यहाँ पे प्रभुदास लीलाधर, जो कि एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, इन्होंने जो है Hindustan Zinc के शेयर पे भी बुलिशनेस दिखाई है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया है फाइव हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव रुपीज़ का दिया है। लगभग फाइव फिफ्टी नाइन रुपीज़ से लेके फाइव सेवेंटी फाइव रुपीज़ तक की एक जो रैली है प्रभुदास लीलाधर एक्सपेक्ट करके चल रहा है Hindustan Zinc के शेयर के ऊपर में। सेम टाइम पे प्रभुदास लीलाधर ने जो है स्टॉप लॉस भी रिकमेंड करा है जो कि फाइव हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़ का रहेगा, तो पाँच सौ बीस रुपये का स्टॉप लॉस देते हुए एक फुल फ्लेज्ड ब्रोकरेज कॉल जो है इस ब्रोकरेज फर्म ने Hindustan Zinc के शेयर के ऊपर में प्रोवाइड करी है। अगर Hindustan Zinc की एज अ कंपनी बात करें, first of all Vedanta group की एक सब्सिडरी कंपनी है तो बैकिंग काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। उसके अलावा Hindustan Zinc अपने आप में ही फंडामेंटली फाइनेंशियली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और गवर्नमेंट का भी एक अच्छा खासा स्टेक कंपनी के अंदर में मौजूद है, सो एज सच रिस्क भी आपका एकदम मिनिमाइज हो जाता है। इसके अलावा रिसेंटली Hindustan Zinc ने अपने ही बिजनेस के अंदर में काफ़ी अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करा है, जिसके चलते अगर आप देखेंगे ऑलमोस्ट कंपनी की जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है आने वाले कुछ टाइम में हमें डबल होती नजर आ जाएगी। तो कहीं ना कहीं अगर प्रोडक्शन कैपेसिटी डबल होगी तो सीधी सी बात है सेल्स भी इंक्रीज होंगी, प्रॉफिट्स, रेवेन्यूज और कहीं ना कहीं शेयर प्राइस भी आपको बढ़ता नजर आएगा। All over Hindustan Zinc company काफ़ी ज़बरदस्त है, Dividend भी अच्छा खासा अपने इन्वेस्टर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। लॉन्ग टर्म पोटेंशियल कंपनी के अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अगर देखा जाए current market price, current valuation के हिसाब से करंट मार्केट प्राइस पर आप इसे परचेस कर सकते हैं। जस्ट ये जो पाँच सौ पचहत्तर रुपये का टारगेट है, ये टारगेट आपका थोड़ा छोटा है और आने वाले कुछ ही दिनों के अंदर में काफ़ी ईजिली अचीव होता नजर आ जाएगा। तो एक्चुअल में देखिएगा शॉर्ट टर्म में अगर आप कोई एक दो दिन या चार पांच दिन का सेटअप बनाना चाहें तब आप Hindustan Zinc को परचेस कर सकते हैं, या फिर अगर आपका विजन लॉन्ग टर्म का आने वाले डेढ़ से दो सालों से भी ज़्यादा का है तब आप Hindustan Zinc के अंदर में इन्वेस्ट कर सकते हैं। कहीं ना कहीं Infosys जैसा ही सिनेरियो यहाँ पे भी हमें देखने को मिल रहा है। तो बाकी टोटली आपका चॉइस है आपको किस प्रकार से Hindustan Zinc में इन्वेस्टमेंट करना है। बाकी आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में कंपनी के शेयर को ऐड करिएगा क्योंकि लॉन्ग टर्म में कंपनी आपके काफ़ी ज़्यादा काम आने वाली है। Hindustan Zinc पे भी आपकी नज़र बना के रखिए। बाकी Hindustan Zinc हो गया, Infosys लिमिटेड हो गया, इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर इतना ही रखेंगे। यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, स्पेसिफिकली जिन्होंने यहाँ पे Bonus स्प्लिट और Dividend अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को ज़रूर से लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, because ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूँ। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.